नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बॉलीवुड एक्ट्रेस जरीन खान के खिलाफ साल 2018 में धोखाधड़ी का केस दर्ज हुआ था। सोमवार को एक्ट्रेस इस मामले की सुनवाई के लिए कोलकाता के एक कोर्ट के सामने पेश हुई। कोर्ट ने इस मामले में जरीन को अंतरिम जमानत देते हुए बिना इजाजत देश से बाहर नहीं जाने का आदेश दिया। जरीन ने 2010 में सलमान खान की फिल्म वीर से बॉलीवुड डेब्यू किया था। इस मामले में कुछ महीने पहले ही कोर्ट ने जरीन के नाम पर अरेस्ट वारंट जारी किया था, जिसके बाद कोलकाता पुलिस ने एक्ट्रेस से तलब किया। अब आखिरकार इस मामले में एक्ट्रेस को थोड़ी राहत मिल गई। कोलकाता की सियालदह कोर्ट ने उन्हें 26 दिसंबर तक तीस हजार रुपए के निजी मुचलके पर अंतरिम जमानत दे दी है। सोमवार को जरीन इस सुनवाई में शामिल होने के लिए मुंबई से कोलकाता पहुंची थी। कोर्ट में जरीन काले रंग की कैप पहने हुई थी। उन्होंने अपना चेहरा मास्क से ढका हुआ था। उनके मामले की सुनवाई एक घंटे तक चली। 2018 में जरीन को कोलकाता के एक दुर्गा पूजा कार्यक्रम में परफॉर्म करना था। एक्ट्रेस ने इस कार्यक्रम के लिए ऑर्गेनाइजर से एडवांस में ही 12 लाख रुपए ले लिए थे। इसके बाद एक्ट्रेस न तो कार्यक्रम में पहुंची और न ही ऑर्गेनाइजर को इन्फॉर्म किया। ऑर्गेनाइजर उनका इंतजार करते रहे और बाद में उन्होंने जरीन के खिलाफ धोखाधड़ी का केस दर्ज कराया।
बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।